आगरा में सुपोषण अभियान बुधवार 7 जून से शुरू हो गया है। 6 जुलाई तक चलने वाले अभियान में गर्भवती और धात्री महिलाओं तथा गंभीर रूप से कुपोषित बच्चों को आयरन तथा मल्टीविटामिन की दवाएं दी जाएंगी।
आगरा में सुपोषण अभियान बुधवार 7 जून से शुरू हो गया। जुलाई तक चलने वाले अभियान में गर्भवती और धात्री महिला तथा गंभीर रूप से कुपोषित बच्चों को आयरन तथा मल्टीविटामिन की दवाइयां दी जाएंगी। डीपीओ आदेश मिश्रा ने बताया कि यह अभियान मातृ एवं बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत चलाया जाएगा। स्वास्थ्य केंद्रों के जरिए महिलाओं को पोषण के प्रति जागरूक किया जाएगा। प्रत्येक गर्भवती और धात्री महिला तक आयरन, फॉलिक एसिड, कैल्शियम एवं एल्बेंडाजोल आदि दवाइयां पहुंचाई जाएंगी। बच्चों के लिए amoxicillin, folic acid, IFA syrup, albendazole, vitamin A, multivitamin की दवाइयां बांटी जाएंगी। लाभार्थियों को दवाओं के सेवन के प्रति अवेयर किया जाएगा। डीपीओ आगरा ने बताया कि गर्भावस्था और प्रसव के बाद महिलाओं और पाँच साल के कम आयु के बच्चों को बेहतर पोषण की जरूरत होती है। इसके लिए मातृ एवं बाल स्वास्थ्य कार्यक्रम के तहत उन्हें भोजन संबंधित सलाह और पोषक तत्व दिए जाते हैं। 2020-21 में हुए राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वे एनएफएचएस पाँच के अनुसार एनएफएचएस चार के सापेक्ष महिलाओं और बच्चों के पोषण से संबंधित संकेतकों में कुछ सुधार हुआ है। रिपोर्ट के मुताबिक प्रदेश में मात्र बाईस दशमलव तीन प्रतिशत गर्भवती महिलाओं ने 100 दिन तथा नौ दशमलव सात प्रतिशत गर्भवती महिलाओं ने 180 दिनों तक आयरन की गोलियों का सेवन किया। पोषण के प्रति अनदेखी से पैंतालीस दशमलव नौ प्रतिशत गर्भवती महिलाओं में एनीमिया पाया गया। एनएफएचएस पाँच के सर्वे के मुताबिक पाँच वर्ष से कम उम्र के बच्चों में दुबलापन के आंकड़ों में संतोषजनक सुधार हुआ है। एनएफएचएस पाँच के आंकड़ों के अनुसार प्रदेश में पाँच वर्ष से कम उम्र के सत्रह दशमलव तीन प्रतिशत बच्चे दुबलेपन के शिकार हैं। सात दशमलव तीन प्रतिशत बच्चे ऐसे हैं जिनका वजन उनकी लंबाई और ऊंचाई के अनुपात में बहुत कम है। यह एक गंभीर चिकित्सीय समस्या है। इस तरह के बच्चों की मृत्यु की संभावना नौ गुना अधिक होती है। सी न्यूज के लिए लक्ष्मी राज सिंह की रिपोर्ट।